हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? बच्चों, इस वीडियो में हम jawahar navoday vidyalaya प्रवेश परीक्षा कक्षा छठी 2020 में आए रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, जो फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन आए थे 2020 में। तो सबसे पहला पार्ट आपके सामने है। सबसे पहले निर्देश पढ़ते हैं कि इन क्वेश्चंस में करना क्या है। प्रश्न संख्या एक से चार में प्रत्येक प्रश्न में चार चित्र ए, बी, सी और डी दर्शाए गए हैं। इन चार चित्रों में से तीन चित्र किसी विधि से एक समान है, जबकि एक चित्र अन्य से भिन्न है। अन्य से भिन्न चित्र का चयन करें। अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओएमआर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें। आपको चार चित्र दिए हुए हैं ए, बी, सी और डी। तो इन चार चित्रों में से कोई तीन चित्र थोड़े थोड़े क्या है, एक समान है, उनमें कुछ ना कुछ सिमिलरिटी है, और जो एक चित्र है वो बाकी तीनों से भिन्न है, यानी अलग है। आपको भिन्न चित्र का चयन करना है, इनमें बताना है कि कौन सा चित्र अलग है। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन है आपके सामने। इसमें देखो प्यारे बच्चों, इसमें ए बी सी डी चार चित्र हैं। सबसे पहला जो चित्र है इसमें के आई और टी, के I T से बना एक वर्ड लिखा है। सेकंड चित्र में ऑप्शन बी में टी आई के, इसमें भी के आई और टी आया है, और ऑप्शन सी में भी के I T आया है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑप्शन डी में के आई तो है, लेकिन टी की जगह सी दिया हुआ है, यानी ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी वाले चित्र में के आई और टी इन तीन लेटर्स का यूज़ हुआ है, के आई और टी का। लेकिन ऑप्शन डी वाले में के I T की जगह सी का यूज़ हुआ है, तो ऑप्शन डी वाला सबसे भिन्न हो जाएगा, सबसे डिफरेंट हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब देखते हैं सेकंड प्रश्न, और ये रहा बच्चों सेकंड क्वेश्चन आपके सामने। इसमें देखो बच्चों, तीन जो कोई aakritiyan हैं वह एक जैसी होगी और एक भिन्न होगी, वो आपको बतानी है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, ये भी त्रिभुज है, ये भी त्रिभुज है, ये भी त्रिभुज है, ये भी त्रिभुज है, लेकिन इन चारों त्रिभुजों में कौन से त्रिभुज में सिमिलैरिटी है और कौन सा अलग है, आपको देखने से पता चल ही रहा होगा। जो ये ऑप्शन ए वाला त्रिभुज है, इसमें 90 डिग्री का कोण बना है, यानी ये समकोण त्रिभुज है। ऑप्शन सी वाला भी समकोण त्रिभुज है और ऑप्शन डी वाला भी समकोण त्रिभुज है। लेकिन प्यारे बच्चों, ऑप्शन बी वाला समकोण त्रिभुज नहीं है, इसमें कोण 90 डिग्री का नहीं है। तो आपको पता चल गया होगा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी वाला चित्र बाकी तीनों से भिन्न है। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न संख्या तीन। इसमें बताओ बच्चों कौन सा चित्र भिन्न है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको देखने से ही पता चल रहा होगा, एक वृत्त है, वृत्त के अंदर वृत्त है और फिर एक एरो बाहर की तरफ है। ऑप्शन बी में भी एक वृत्त है, उसके अंदर फिर एक और वृत्त और उससे एक एरो बाहर की तरफ है। सेम सी में भी वृत्त, वृत्त के अंदर वृत्त और फिर एक एरो बाहर की तरफ। लेकिन प्यारे बच्चों, अगर आप डी वाला चित्र देखोगे तो वृत्त के अंदर वृत्त नहीं है, ये बाहर की ओर दिया हुआ है और एरो बाकी में बाहर की ओर था, इसमें अंदर की ओर दिया गया है। तो ऑप्शन डी वाला चित्र इन तीनों चित्रों से डिफरेंट हो जाएगा, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपको अपनी ओ एम आर सीट में आपके पास ए बी सी डी चार ऑप्शन होंगे, उसमें जो डी वाला ऑप्शन होगा वो क्या करना पड़ेगा, डार्क यानी कि उसमें फिल करना पड़ेगा, भरना पड़ेगा वो। तो अब देखते हैं प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या चार भी आपको देखने से पता चल रहा है प्यारे बच्चों कि कौन सा इसका अलग है। देखो प्यारे बच्चों, ऑप्शन ए में जो डायगोनल दिया हुआ है और इसमें एक क्रॉस यानी निशान लगाया हुआ है डायगोनल में। ऑप्शन बी वाले चित्र में साइड पे एक निशान लगाया हुआ है, ऑप्शन सी वाले में भी साइड पे निशान है और ऑप्शन डी वाले में भी एक साइड पे निशान लगाया गया है। अब आपको पता चल गया होगा कि ऑप्शन ए बी सी और डी में जो बी सी और डी ये वाले चित्र हैं, इनमें एक भुजा, वर्ग की भुजा पे निशान लगाया गया है, लेकिन चित्र ए में वर्ग के जो डायगोनल है जिसे विकर्ण भी कहते हैं उस पर निशान लगाया गया है। तो ऑप्शन ए इसका डिफरेंट हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद है प्यारे बच्चों आपको ये चारों प्रश्न समझ में आ गए होंगे। अब हम देखते हैं भाग दो। भाग दो में सबसे पहले निर्देश पढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पाँच से आठ में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है तथा दाईं ओर ए बी सी और डी उत्तर चित्र दिए गए हैं। उत्तर चित्रों में प्रश्न चित्र के समरूप चित्रों को चुने तथा अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें। प्यारे बच्चों, इसमें आपको क्या करना है, एक प्रश्न चित्र दिया हुआ है और चार उत्तर चित्र दिए हुए हैं। आपको बताना है कि कौन सा उत्तर चित्र प्रश्न चित्र के जैसा है, इसके संगत ढूंढना है, यानी इसके समरूप चित्र आपको बताना है। तो देखो बच्चों, आपको पता चल रहा होगा कि इस प्रश्न चित्र जैसा कौन सा उत्तर चित्र है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप देख सकते हो ये तो नहीं है इस जैसा, क्योंकि इसमें यहाँ पे एक लाइन आई हुई है जो कि प्रश्न चित्र में नहीं है। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी वाला जो चित्र है प्यारे बच्चों वो प्रश्न चित्र जैसा है। ऑप्शन सी भी नहीं होगा, ऑप्शन डी भी नहीं होगा। तो प्यारे बच्चों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी वाला उत्तर चित्र प्रश्न चित्र के जैसा है। तो उम्मीद है आप सबने भी यही उत्तर लगाया होगा। अब देखते हैं प्यारे बच्चों प्रश्न संख्या छः। इसमें बताओ कि कौन सा प्रश्न चित्र जैसा है, यानी प्रश्न चित्र के जैसी कौन सी आकृति है इन चारों में से। और आप देखकर पता लगा सकते हो प्यारे बच्चों, ऑप्शन जो बी वाला है, ऑप्शन बी वाला चित्र बिल्कुल प्रश्न चित्र जैसा है। यहाँ पे एक डार्क है, यहाँ पे भी डार्क है, ये वाला डार्क है, यहाँ पे भी डार्क है, यानी शेडेड है, भरा हुआ है। ये वाला शेडेड है और ये वाला भी शेडेड है। तो ऑप्शन बी वाला चित्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, आपको समझ में आ रहा होगा, ध्यान से समझते जाना पूरी वीडियो को लास्ट तक। जब आप इस सभी क्वेश्चन को समझ लोगे तो आपको इससे बहुत ही बेनिफिट मिलेगा आपके वर्ष के एग्ज़ाम में। तो देखो प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात में बताओ दोस्तों कि जो प्रश्न चित्र है इस जैसा चित्र कौन सा है। तो देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे दो छोटे-छोटे सर्कल्स दिए हुए हैं, लेकिन इसमें दोस्तों यहाँ पे तो सर्कल है, यहाँ पे नहीं है। तो इसका मतलब प्यारे बच्चों ऑप्शन ए इसका उत्तर नहीं होगा। अब ऑप्शन बी में देखेंगे, यहाँ पे भी सर्कल है, यहाँ पे भी, और अगर इन दो साइंस की बात करें तो यहाँ पे ये दोनों साइन भी दिए हुए हैं। तो ऑप्शन बी वाला जो चित्र है, ऑप्शन बी वाला उत्तर चित्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन बी सही है। ऑप्शन सी भी नहीं होगा, ऑप्शन डी भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्यारे बच्चों प्रश्न संख्या आठ को। अब प्रश्न संख्या आठ आपके सामने है। इसमें बताइए प्यारे बच्चों कि कौन सा उत्तर चित्र प्रश्न चित्र जैसा है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें जो एरो के साइन दिए हुए हैं, एरो दिए हुए हैं ना, यहाँ पे एरो, यहाँ पे एरो, ऊपर एरो, नीचे एरो, और सेम ऐसा ही कहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ऑप्शन सी में। ऑप्शन सी में भी ऐसे ही एरो दिए हुए हैं चार। इसमें यहाँ पे एरो नहीं है, इसमें यहाँ पे नहीं है, और इसमें इन यहाँ दो जगह नहीं है। तो ऑप्शन सी ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको ये चार प्रश्न भी समझ में आ गए होंगे। अब देखते हैं भाग थ्री, पार्ट थ्री। पार्ट थ्री में आपको क्या करना है, प्रश्न संख्या नौ से बारह में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे लेफ्ट साइड एक प्रश्न चित्र दिया हुआ है जिसका एक भाग लुप्त दर्शाया गया है, यानी इसका जो एक भाग है ये क्या है, लुप्त यानी कि खाली है, दिया नहीं है। दाईं ओर दिए गए उत्तर चित्र ए, बी, सी और डी पर गौर करें।
दाईं ओर ए बी सी डी चार उत्तर चित्र दिए हुए हैं, इन पर गौर करना है तथा उत्तर चित्र का पता लगाएं जिसको बिना दिशा परिवर्तन के प्रश्न चित्र का पैटर्न पूरा करने के लिए प्रश्न चित्र के लुप्त भाग में बिठाया जा सके। यानी प्यारे मित्रों, आपको क्या करना है, option A B C D चार उत्तर चित्र दिए हुए हैं, इनमें से बिना इन्हें घुमाए या कुछ छेड़े ऐसे ही बताना है कि कौन सा इनमें से यहाँ पे फिट आ जाएगा ताकि ये प्रश्न चित्र पूरा हो जाए, ये पैटर्न पूरा हो जाए। तो सबसे पहला प्रश्न अगर आप ध्यान से देखोगे, प्रश्न संख्या नौ, इसमें बताओ प्यारे दोस्तों क्या होगा। देखो प्यारे बच्चों, सबसे पहले यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी एक डार्क ट्रायंगल है, यहाँ पे भी, तो इसका मतलब यहाँ पे भी आएगा और यहाँ पे भी। तो हम इसे यहाँ पे ऐसे अटैच कर देंगे और यहाँ पे भी ऐसे अटैच कर देंगे, तो यहाँ पे एक क्या आ जाएगा, ये कंप्लीट ट्रायंगल बन जाएगा। और दोस्तों अगर आप ऑप्शन में चेक करोगे, यानी कि ऊपर की साइड और नीचे की साइड, ऊपर की साइड और नीचे की साइड, ऑप्शन ए में ही ये डार्क है और एक बीच में ये लाइन भी आएगी, तो ऑप्शन ए में ही ऐसा देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। बाकी ऑप्शन बी नहीं होगा, ना ही ऑप्शन सी होगा और ना ही ऑप्शन डी होगा। ऑप्शन ए चित्र है जो वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न चित्र दस में, प्रश्न चित्र दिया हुआ है, आपको बताना है कि कौन सा उत्तर चित्र यहाँ पे आएगा जिससे ये आकृति कंप्लीट हो जाएगी, यानी इसका पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या बनाएंगे हम, डायगोनल्स बना देंगे जो कि सब में दिया हुआ है। लेकिन अगर आप ए पर गौर करें, यहाँ पे एक बीच में एक ये वाली लाइन भी दी हुई है जो कि गलत है, यानी ये वाला तो इसका होगा नहीं। अब आप जो एरो के निशान दिए हुए हैं ये सभी बाहर की तरफ हैं, सभी कहाँ है, बाहर की तरफ है, इसमें भी बाहर की तरफ है, लेकिन इसमें ये दो अंदर की तरफ है तो ये भी नहीं होगा, इसमें ये अंदर की तरफ है तो ये भी नहीं होगा। तो प्यारे प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी वाला। ऑप्शन बी वाला यहाँ पे फिट आ जाएगा। उम्मीद है प्यारे बच्चों आपको ये समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं प्रश्न इलेवन, इसमें बताओ दोस्तों कौन सा उत्तर चित्र फिट बैठेगा। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे हम क्या बना लेंगे, एक डायगोनल बना लेंगे, थोड़ा सही से बनाते हैं। यहाँ पे एक डायगोनल, अब ये डायगोनल इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। अब प्यारे बच्चों सभी कोनों में एक ऐसा सा सिंबल दिया हुआ है जिसे हम 90 डिग्री का सिंबल कहते हैं। ऐसा सिंबल इसमें और इसमें है, यानी ऑप्शन बी भी कट हो गया और ऑप्शन सी भी कट हो गया।
ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में से कोई एक होगा। अब आप ध्यान से देखोगे अंदर की तरफ डॉट्स लगे हुए हैं, अंदर की तरफ डॉट लगे हुए हैं, तो यहाँ पे भी हम अंदर की तरफ डॉट लगाएंगे वन टू थ्री फोर। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो अंदर की तरफ डॉट ऑप्शन डी में ही है, ऑप्शन ए में तो नीचे की तरफ दिए हुए हैं, लेकिन नीचे की तरफ तो क्या आएगा, इस टाइप का डिज़ाइन आएगा। तो ऑप्शन डी ही इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या बारह। अगर प्रश्न संख्या बारह में देखोगे, यहाँ पे पैटर्न कंप्लीट करना है, तो आप देखो यहाँ पे भी एक क्या आएगा, इस टाइप से आएगा जो कि इसके बराबर आएगा, मतलब शेडेड नहीं होगा। और यहाँ पे भी आएगा जो शेडेड नहीं होगा, ये कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन जो ये वाला हिस्सा होगा ये क्या हो जाएगा, शेड होगा, ये वाला हिस्सा शेडेड हो जाएगा, यानी कुछ ऐसी आकृति बनेगी जो कि आप ऑप्शन डी में देख सकते हो। ऑप्शन डी वाली जो आकृति है वो यहाँ पे फिट बैठेगी और तभी ये पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी। अब देखते हैं प्रश्न संख्या तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह, यानी भाग चार। भाग चार में आपको क्या बताना है कि प्रश्न संख्या तेरह से सोलह में बाईं ओर तीन प्रश्न चित्र दर्शाए गए हैं, चौथे चित्र के लिए स्थान छोड़ा गया है। अगर आप देखोगे तो एक, दो, तीन, तीन चित्र दर्शाए गए हैं और चौथे चित्र के लिए खाली स्थान छोड़ा है। आपको बताना है कि प्रश्न चित्र में जो खाली स्थान छोड़ा है वहाँ पे कौन सा उत्तर चित्र आएगा इन चारों में से। और जो ये एक, दो, तीन, तीन जो प्रश्न चित्र है ये किसी न किसी एक श्रेणी में है, क्रम में है, पैटर्न में है। तो वही पैटर्न आपको पहले फाइंड आउट करना है कि इनमें क्या पैटर्न है और उसी पैटर्न को यहाँ पे यूज़ करते हुए फोर्थ फिगर जो क्वेश्चन मार्क दिया हुआ वो आपको निकालनी है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसका पैटर्न क्या है। अगर आप ध्यान से देखोगे इसमें इसका जो डायरेक्शन थी जेड की वो इस साइड थी, अब ये 90 डिग्री ऐसे नीचे मतलब एंटी क्लॉकवाइज मूव हो गया। अब इसकी डायरेक्शन नीचे हो गई, उससे नेक्स्ट में इसकी डायरेक्शन इस साइड होगी। तो आपको पता है अब की बार जो डायरेक्शन होगी वो किस साइड होगी, ऊपर। अब ना तो इसमें ऊपर है, इसमें भी है, इसमें भी है, ना तो इसमें है, यानी ऑप्शन बी और सी में से कोई एक आंसर होगा। लेकिन प्यारे बच्चों इसमें सिर्फ एक ही एरो है, इसमें भी, इसमें भी। और जबकि अगर आप यहाँ देखो बी और सी में, सी में दो एरो दिए हुए हैं, यहाँ भी और यहाँ भी, तो सी भी इसका आंसर नहीं होगा। अब हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा है बी, यही इसका उत्तर हो जाएगा कि ये ऐसे हमारे पास शेप बनेगी। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या चौदह को। इसमें देखो प्यारे बच्चों, इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे ट्रायंगल, ट्रायंगल के बाद एक एरो, फिर नीचे सर्कल और फिर नीचे एक रेक्टेंगल यानी आयत दिया हुआ है। अब हुआ क्या, ये रोटेट हो गए, रोटेट कर दिया इसको। ये वाला जो आयत था ये ऊपर चला गया, ट्रायंगल इस साइड आ गया, एरो नीचे आ गया और जो सर्कल था वो इस साइड आ गया, यानी क्लॉकवाइज 90 डिग्री रोटेट कर रहे हैं। अब प्यारे दोस्तों जो ये रेक्टेंगल था आप किसी भी एक शेप को ले लो, कोई भी मतलब इसमें से पहले एक शेप को लेकर चलते हैं, हम एरो को ले, लेकर चलते हैं। एरो इस साइड था, अब 90 डिग्री नीचे हो गया, फिर इस साइड आ गया, यहाँ पे देख सकते हो। अब ऊपर की साइड आएगा दोस्तों, एरो कहाँ पे आएगा, ऊपर की साइड आएगा, सॉरी यहाँ पे नहीं, अब एरो आएगा ऊपर की तरफ, यहाँ पे आएगा। अगर आप देखोगे ए बी सी डी इन चारों ऑप्शन में से, तो ऊपर की तरफ इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, यानी ए वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। अब दोस्तों एरो के जो पीछे, एरो के पीछे ट्रायंगल था, एरो के पीछे ट्रायंगल था, एरो के पीछे ट्रायंगल था, तो एरो के पीछे यहाँ भी क्या आएगा प्यारे दोस्तों, ट्रायंगल आएगा। अब ट्रायंगल इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, लेकिन इनमें फ़र्क क्या है, बी और सी में तो ट्रायंगल की जो पोजीशन है कुछ ऐसे दी हुई है, लेकिन डी में ट्रायंगल की पोजीशन ऐसे दी हुई है। अब हमें पता लगाना है कि ट्रायंगल की पोजीशन कैसी आएगी। अगर आप ध्यान से देखो, ट्रायंगल का वर्टेक्स सबसे पहले ऊपर था, फिर इस साइड हुआ, फिर नीचे हुआ, यानी अब इस साइड होगा ट्रायंगल का वर्टेक्स। बी और सी वाला है जो उस टाइप से होगा। तो ट्रायंगल है जो हमारा वो कैसे आएगा, यहाँ पे बना लेते हैं। ट्रायंगल का जो वर्टेक्स है वो कुछ ऐसे होगा, जो कि बी और सी में दिया हुआ है। तो प्यारे साथियों, सबसे पहले ये आ गया था और यहाँ पे क्या आ गया था, ट्रायंगल आ गया था। अब ट्रायंगल भी आ गया, ये भी आ गया, उससे पीछे क्या था, आयत। अगर आप आयत को देखो, सबसे पहले ये ऐसे पड़ा था, फिर ऊपर हो गया, फिर ऐसे हो गया, यानी अब की बार भी ये ऐसे आएगा खड़ा। यानी देखो पड़ा था, घूम गया, ऐसे सीधा हो गया, फिर घूम गया, ऐसे हो गया, फिर घूमेगा तो ऐसे हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा आयत। अगर आप देखोगे ए तो हमने काट दिया था, डी भी काट दिया था, बी और सी में ये आयत है, इसमें पड़ा है तो ये तो होगा नहीं, इसमें ठीक आया हुआ है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ऑप्शन बी वाला है जो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब प्रश्न संख्या पंद्रह देखते हैं। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन आपको दिख रहा है। सबसे पहले क्या था, एक सर्कल था, सर्कल के नीचे क्रॉस आ गया दोस्तों, क्रॉस के नीचे फिर सर्कल आ गया, अब सर्कल के नीचे फिर क्रॉस आ जाएगा, यानी circle cross circle cross circle cross circle cross. Option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या सिक्सटीन को। सिक्सटीन में देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे सबसे पहले ये ऊपर की तरफ था, नीचे हो गया, ऊपर हो गया, यानी अब की बार कहाँ हो जाएगा, नीचे, तो ये नीचे हो जाएगा, कुछ ऐसी शेप आपके सामने आ जाएगी। अब नीचे इसमें और इसमें है, यानी ऑप्शन बी और डी को तो हम पहले ही काट देंगे। अब इसमें चेक क्या करना है, यहाँ पे सबके नीचे ऊपर क्या था, सर्कल था, तो सर्कल तो देखो यहाँ पे आएगा। अगर आप ध्यान से देखो ए में सर्कल नहीं है तो ये वाला ऑप्शन तो इसका होगा नहीं, लेकिन सी में सर्कल है तो सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों जो क्रॉस के साइन है, यहाँ एक था, यहाँ दो थे, यहाँ तीन थे, तो यहाँ पे कितने आ जाएंगे, चार आ जाएंगे, जो कि ऑप्शन सी में ही है। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भाग पाँच। भाग पाँच में आपको क्या करना है, सबसे पहले निर्देश पढ़ते हैं, इंस्ट्रक्शंस पढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह से बीस में प्रत्येक प्रश्न में दो प्रश्न चित्रों के दो सेट दिए गए हैं। दूसरे सेट में एक प्रश्न चित्र, एक प्रश्न चिन्ह है। प्रथम सेट के दो प्रश्न चित्रों में एक निश्चित संबंध है। इसी तरह का संबंध दूसरे सेट के तीसरे और चौथे प्रश्न में भी होना आवश्यक है। उत्तर चित्रों में उत्तर चित्रों से उस चित्र का चयन करें जो प्रश्न चित्र को प्रतिस्थापित करेगा। अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें। प्यारे साथियों, आपको प्रश्न चित्र में तीन चित्र दिए हुए हैं, दो ये रहे और एक ये रहा, चौथे की जगह खाली छोड़ी गई है। एक तो ये वाला सेट दिया हुआ है दो चित्रों का और एक सेट यहाँ पे बनेगा। आपको क्या करना है, जो पहला सेट है इसमें समझना है कि इसमें क्या रिलेशन है, क्या पैटर्न यूज़ किया गया है, वही संबंध वही रिलेशन आपको तीसरे और चौथे में यूज़ करना है। तीसरे चौथे में वही रिलेशन यूज़ करना है और यहाँ पे बताना है कि क्या आकृति आएगी, कौन सा चित्र आएगा। तो सबसे पहले देखो दोस्तों, जो प्रश्न चित्र दिया हुआ है, थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं। प्रश्न चित्र दिया हुआ है आपके सामने, यहाँ पे ये वाला हिस्सा थोड़ा शेडेड है, शेडेड मान लो क्योंकि यहाँ पे क्रॉस दिए हुए हैं, बाकी के तीन खाली थे। लेकिन इसमें क्या किया, जो आजू बाजू के थे, एक तो ये और एक ये, इसमें भी शेड कर दिया गया, यानी इसके साइड वाले, दोनों साइड वाले भी शेड कर दिए गए। तो यही यूज़ करना है ये वाली फिगर निकालने के लिए। तो क्या होगा प्यारे साथियों, ये वाला जो पोर्शन है ये शेडेड है, तो इसके बाजू वाले दो कौन कौन से हैं, ये वे, तो ये वाले दो भी क्या हो जाएंगे, शेडेड हो जाएंगे। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है प्यारे साथियों, ऑप्शन सी है। ये ये दिया हुआ था तो आजू बाजू वाले भी शेडेड हो जाएंगे, तो ऑप्शन सी वाला है जो चित्र, वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या अठारह। प्रश्न संख्या अठारह में बताओ प्यारे साथियों कि इन दोनों में क्या रिलेशन है, क्या रिलेशन, क्या पैटर्न यूज़ किया गया है, वही इन दोनों में यूज़ करना है कि यहाँ पे क्या चित्र आ जाए। तो सबसे पहले आप देखोगे जो प्रश्न संख्या अठारह में पहला जो सेट दिया हुआ है, इसमें जो ये वर्ग दिया हुआ था इसके डायगोनल को मिला दिया गया, इसके जो डायगोनल थे वो मिला दिए गए। तो अब हमें क्या करना है, इसके भी डायगोनल को मिलाना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, जो ये वाला आकृति दी हुई है पेंटागन है, इसके भी डायगोनल्स को मिला देंगे। तो सबसे पहले ये डायगोनल, ये डायगोनल, ये डायगोनल, ये डायगोनल, ये डायगोनल, इसके सभी डायगोनल को मिला देंगे। तो सभी डायगोनल्स को मिलाने के बाद आप देख सकते हैं कौन सा चित्र बना है, ऑप्शन ए वाला। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके आपको विकर्ण मिलाने हैं, जैसे इसमें विकर्ण मिलाए हैं तो यहाँ भी आपको विकर्ण मिलाने पड़ेंगे। आपको ये नहीं समझना कि इसमें दो लाइन लगी है तो यहाँ भी दो लगेगी, नहीं दोस्तों, दो लाइन नहीं, इसमें विकर्ण मिलाए गए हैं। अब और विकर्ण नहीं थे, दो ही विकर्ण थे, दो ही मिलाएंगे, लेकिन इसमें हम जितने भी विकर्ण बनते हैं वो सभी मिलाने पड़ेंगे। तो ऑप्शन ए वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या 19 को। प्रश्न संख्या 19 में देखिए प्यारे बच्चों, इन दोनों में क्या रिलेशन है। पहला जो सेट दिया हुआ है, इन दोनों में क्या रिलेशन है, वही रिलेशन यहाँ पे यूज़ करना है। अगर आप ध्यान से देखोगे, जो नीचे का भाग है ये तो सेम है, ये तो क्या है, सेम है दोनों में, लेकिन जो ऊपर का हिस्सा है वो नीचे की तरफ था, ऊपर की तरफ कर दिया। तो यहाँ भी क्या होगा प्यारे साथियों, ये नीचे वाला भाग तो सेम रहेगा, जो ऊपर का हिस्सा ये वाला है ये थोड़ा इस टाइप से हो जाएगा। और अगर आप देखोगे तो ऐसा ऑप्शन सी में है, ऑप्शन सी में ही ऐसा दिया गया है, ये दोनों हिस्से सेम रहेंगे, ऊपर वाला जो हिस्सा है वो ऊपर मुड़ हो जाएगा, यानी नीचे की तरफ था तो ऊपर की तरफ हो गया, जैसे इसमें हुआ था। तो ऑप्शन सी वाले में सेम ऐसी ही फिगर बनी है, तो ऑप्शन सी वाला चित्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या 20 को। बताइए प्यारे साथियों, इसका सही उत्तर क्या होगा। सबसे पहले इन दोनों में देखो क्या रिलेशन है, वही रिलेशन यहाँ पे यूज़ करना है। अगर आप ध्यान से देखोगे, जो ये सर्कल था इसमें दो figures दी हुई हैं और जो नीचे वाली फिगर है ये, ये इसमें ऊपर चली जाती है। नीचे वाली फिगर कहाँ चलेगी दोस्तों, ऊपर चलेगी। तो यहाँ भी क्या होगा, एक रेक्टेंगल, सॉरी एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ट्रायंगल के बीच में एक वर्ग है और नीचे जो सर्कल था वो इसके ऊपर चला जाएगा। तो अगर आप ऐसी फिगर देखोगे, ये बी वाली फिगर है, बी वाली फिगर है, तो ऑप्शन बी है इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। हमने 20 तक प्रश्न कर लिए हैं, अब देखते हैं सिक्स पार्ट, भाग छः को। इसमें क्या करना है प्यारे साथियों, आपको देखने से पता चल ही रहा होगा। प्रश्न संख्या 21 से 24 में प्रश्न चित्र के रूप में ज्यामितीय चित्र, त्रिभुज, वर्ग या वृत्त, इनमें से कुछ भी हो सकता है कि एक भाग को बाईं ओर दर्शाया गया है, इनका एक भाग तो दिया गया है, तथा दाईं ओर दूसरे भाग को उत्तर चित्र के रूप में ए बी सी डी से दर्शाया गया है। यानी जो इस साइड वाला पार्ट जो खाली छोड़ा गया है वो उत्तर चित्र में दर्शाया गया है। तो आपको बताना है कि दाईं ओर के चित्र से ज्यामितीय रेखा चित्र को पूर्ण करने वाले चित्र को ज्ञात करें, यानी इनमें से कौन सा चित्र होगा जो इसे कंप्लीट कर देगा, पूरा चित्र बना देगा, वो आपको चुनना है। तो सबसे पहले देखते हैं प्रश्न संख्या 21 को। इसमें बताइए प्यारे साथियों, कौन सा चित्र आएगा जिससे यह आकृति कंप्लीट हो जाए, यानी यहाँ पे एक वर्ग बनेगा। तो वर्ग बनेगा तो कैसा चित्र बनेगा प्यारे साथियों, कुछ इस टाइप से चित्र बनेगा।
आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से चित्र बनेगा, जो कि ऑप्शन बी वाला है। तो ऑप्शन बी वाला प्रश्न 21 का सही उत्तर हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अब जो क्वेश्चन नंबर 22 है इसका उत्तर बताओ दोस्तों, ये भी बहुत ही ईजी है और आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे वर्ग कंप्लीट करना पड़ेगा, तो वर्ग कंप्लीट करेंगे ऐसी फिगर आएगी जो कि ऑप्शन सी वाली है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वाला। अब प्रश्न संख्या 23 को देखते हैं। अब इसमें देखो दोस्तों थोड़ा, हाँ इसमें त्रिभुज को कंप्लीट करना है। तो जब हम त्रिभुज को कंप्लीट करेंगे, सबसे पहले देखो प्यारे साथियों, यहाँ पे त्रिभुज को कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं तो कुछ ऐसा सा फिगर बनता है, कुछ इस टाइप का फिगर बनता है। अगर आप ध्यान से देखो, जो इस टाइप का फिगर है, पहले ऐसे, फिर नीचे, फिर ये, फिर ये गोल, फिर ये, ये बिल्कुल डी वाला फिगर बन रहा है। पहले ऐसे, फिर ऐसे, फिर ये, और बिल्कुल ये डी वाला फिगर बन रहा है दोस्तों। ध्यान से देखो, क्योंकि अगर ये वाला देखो हो नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे ऐसा हिस्सा नहीं है, ऐसा हिस्सा होना चाहिए था। ये भी नहीं हो सकता प्यारे साथियों, क्योंकि ये अंदर की तरफ है, ये अंदर की तरफ है, बाहर की तरफ नहीं है। अगर ये बाहर की तरफ दिया होता फिर ये वाला आ सकता था, तो ये वाला भी नहीं होगा, ऑप्शन बी भी नहीं होगा, ऑप्शन सी भी नहीं होगा। यहाँ पे थोड़ी सी जगह दी हुई है तो ऑप्शन सी भी नहीं हो सकता। ऑप्शन डी ही यहाँ पे कंप्लीट आएगा। अगर आप इसे ही बना के देखो तो जो ये वाला हिस्सा बनेगा सेम टू सेम इस टाइप से बन जाएगा। तो ऑप्शन डी वाला जो चित्र है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऐसे ही प्रश्न संख्या 24 में देखो प्यारे साथियों, 24 में इसे वृत्त को कंप्लीट बनाना है, तो वृत्त को कंप्लीट बनाए तो ऐसे बनेगा, और जो ये थोड़ा थोड़ा हिस्सा था ये भी यहाँ पे आ जाएगा डार्क में। अगर आप देखोगे तो 1 2 3 3 पार्ट आए हैं जो कि ऑप्शन बी और सी में है। ऑप्शन ए भी नहीं होगा, ऑप्शन डी भी नहीं होगा। लेकिन सी में देखो दोस्तों, ये कंप्लीट डार्क नहीं है, थोड़ा हिस्सा है जो वो खाली है, मतलब डार्क नहीं किया हुआ है, लेकिन इसमें डार्क है, शेडेड है, तो ऑप्शन बी वाला ही यहाँ पे आएगा। ऑप्शन बी वाला जब यहाँ पे रखेंगे तो ये चित्र पूरा हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट, पार्ट 7। इसमें आपको क्या करना है, प्रश्न संख्या 25 से 28 में बाईं ओर प्रश्न चित्र दर्शाया गया है तथा दाईं ओर ए, बी, सी और डी से चिन्हित चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। किसी दर्पण को एक्स वाई के अनुदिश रखे जाने पर चित्र के सही दर्पण प्रतिबिंब को उत्तर चित्र से चुने और अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें। यानी प्यारे साथियों, आपको एक प्रश्न चित्र दिया हुआ है, इसके दाईं तरफ एक मिरर रख दिया गया है, यानी दर्पण रख दिया गया है। तो आपको बताना है कि दर्पण के इस साइड कैसी इमेज बनेगी, कैसा प्रतिबिंब बनेगा, ऑप्शन ए, बी और सी और डी में से बताना है। तो सबसे पहले देखो प्यारे साथियों, अगर आप यहाँ पे देखो थोड़ा ये क्लियर नहीं आया हुआ है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे प्लस का साइन है, यहाँ पे मल्टीप्लाई है। थोड़ा मैं इसको यहाँ पे बना के दोबारा दिखाता हूँ आपको। ये कुछ ऐसी शेप थी, यहाँ पे प्लस का साइन है और यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन है। अगर आप ध्यान से देखो और यहाँ पे दोस्तों माइनस है, यहाँ पे डिवाइड है, यहाँ पे डिवाइड है। जब आप यहाँ पे मिरर रखोगे, दर्पण रखोगे, तो इस साइड क्या बनेगा? आपको पता है जो लेफ्ट साइड होता है वो राइट चला जाता है, यानी जो मल्टीप्लाई का साइन यहाँ पे आ जाएगा, प्लस वाला साइन यहाँ पे आ जाएगा, माइनस तो यही रहेगा और जो डिवाइड है वो भी यही रहेगा। तो कुछ ऐसा चित्र बनेगा। अगर आप देखोगे तो ऑप्शन सी में ही ऐसा चित्र बना हुआ है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या 26 को। प्रश्न संख्या 26 में बताइए प्यारे साथियों कि इसके सामने अगर दर्पण रखेंगे तो कैसा प्रतिबिंब बनेगा। तो सबसे पहले देखो, अगर हम यहाँ पे दर्पण रखेंगे तो जो ये वाला, मैं यहाँ पे वर्क बना लेता हूँ, जो ये वाली साइड होगी ये ऐसे आ जाएगी इस टाइप से, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, डार्क आ जाएगा नीचे भी। ये वाला जो डायगोनल है ये इस साइड आ जाएगा, ये वाला जो डायगोनल है ये कैसे आ जाएगा, इस साइड आ जाएगा। इसमें डार्क नहीं होगा, इसमें डार्क नहीं होगा, ये वाला तो डार्क होगा, इसमें डार्क नहीं होगा। तो अगर आप ऑप्शन ए में देखो तो ये वाला डार्क है, ये नहीं है, बिल्कुल ऑप्शन ए जो चित्र है वो इसका प्रतिबिंब बनेगा। तो प्रश्न संख्या 26 का क्या होगा प्यारे साथियों, ऑप्शन ए। दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर 27 को देखते हैं। इसमें बताओ कि इसका प्रतिबिंब, दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा प्रश्न चित्र का। अगर आप देखोगे सबसे पहले सी, सी हो जाएगा ऐसे, फिर इक्वल का साइन तो इक्वल ही रहेगा, फिर ये जो इमेज है इसमें ऐसे शेडिंग है तो शेडिंग ऐसे हो जाएगी, मल्टीप्लाई का साइन मल्टीप्लाई ही रहेगा। तो सी बराबर फिर ये शेडिंग वाला और मल्टीप्लाई का साइन है, ये same to same option D में आया हुआ है, तो इसकी जो मिरर इमेज हो जाएगी इसका दर्पण प्रतिबिंब हो जाएगा ऑप्शन डी वाला। अब देखते हैं प्रश्न संख्या 28। इसमें देखो प्यारे साथियों, जो इंक लिखा हुआ है I N के, इसका दर्पण प्रतिबिंब बताना है। तो सबसे पहले के, के तो ऐसे हो जाएगा, फिर एन, एन का दोस्तों देखो कैसे बनेगा प्रतिबिंब, इस टाइप से बनेगा, आई आई आ जाएगा ऐसे, तो I N के इंक ऐसा प्रतिबिंब बनेगा इस प्रश्न चित्र का। और ऐसा जो प्रतिबिंब है वो कौन से ऑप्शन में दिख रहा है आप, ऑप्शन बी में। देखो दोस्तों ऑप्शन बी में बिल्कुल ऐसा ही प्रतिबिंब है, तो ऑप्शन बी है जो ये वाला चित्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट, पार्ट सेवन, भाग सात में आपको क्या करना है। सबसे पहले निर्देश पढ़ते हैं, इस प्रश्न में क्या करना है। प्रश्न संख्या 29 से 32 में बाईं ओर प्रश्न चित्र में दर्शाए अनुसार कागज के एक टुकड़े को तह देकर पंच किया जाता है तथा दाईं ओर ए बी सी डी से चिन्हित चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। कागज के टुकड़े के तह को खोलने पर वह जिस प्रकार दिखेगा वैसा ही चित्र उत्तर चित्र से चुने तथा अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें। यानी प्यारे साथियों, आपको एक चित्र दिया गया है प्रश्न चित्र, और सामने एक उत्तर चित्र दिया गया है।
अगर आप इसे एक कागज़ का टुकड़ा माने तो इसे मोड़ा गया है, पहले इस टाइप से मोड़ा, फिर ऐसे मोड़ा, फिर ऐसे मोड़ा। तो जब इसे दोबारा से खोला जाएगा, ओपन किया जाएगा पंच करने के बाद, तो आपको बताना है कि इनमें से ए बी सी डी चार ऑप्शन में से कौन सा उत्तर चित्र बनेगा। अगर आप ध्यान से देखें प्यारे साथियों, सबसे पहले मैं इसे बना लेता हूँ ऐसे। पहले ये ऐसे मोड़ा गया, फिर ऐसे मोड़ा गया और फिर ऐसे मोड़ा गया। यहाँ पे दो सर्कल्स पंच किए गए। जब इसको मैं ऐसे नीचे खोलूँगा तो दो सर्कल्स यहाँ भी आ जाएंगे। फिर मैं ऐसे खोलूँगा तो इसी टाइप से चार सर्कल्स यहाँ भी आ जाएंगे। और जब मैं नीचे खोलूँगा तो चार सर्कल इस साइड और चार सर्कल इस साइड आ जाएंगे। तो इस टाइप की आकृति बनेगी इसे खोलने के बाद। और ऐसी आकृति आप कौन से ऑप्शन में देख सकते हो? ऑप्शन बी में। तो प्रश्न संख्या उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी वाला चित्र होगा दोस्तों इसका सही उत्तर। अब देखते हैं प्रश्न संख्या तीस को। प्रश्न संख्या तीस में सबसे पहले एक कागज़ का टुकड़ा लिया, उसे ऐसे मोड़ा गया इस साइड, उसके बाद इसे नीचे की तरफ ऐसे मोड़ा गया और फिर यहाँ पे एक तो क्या काटा गया, एक तो ट्रायंगल काटा गया और एक वृत्त काटा गया गोला। तो सबसे पहले इसे बैक साइड ऐसे खोलेंगे तो एक जो ट्रायंगल है यहाँ भी आएगा और जो वृत्त है यहाँ भी आ जाएगा। अब दोस्तों क्या होगा, ऐसे ही एक ट्रायंगल यहाँ, वृत्त यहाँ, एक ट्रायंगल यहाँ और वृत्त यहाँ, तो इस टाइप से आकृति बनेगी। और आप देख सकते हो प्रश्न में इस टाइप की आकृति कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन सी में। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या इकतीस को। प्रश्न संख्या इकतीस में देखना क्या आएगा इसका सही उत्तर। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं फिर से बना लेता हूँ वर्ग। सबसे पहले ऐसे मोड़ा गया, फिर ऐसे मोड़ा गया, फिर ऐसे मोड़ा गया। यहाँ पे क्या बनाया गया, एक दो तीन चार, कुछ ऐसे करके डिज़ाइन बनाया गया। जब इसे मैं नीचे की तरफ खोलूँगा तो सेम डिज़ाइन यहाँ पे भी आ जाएगा। अब दो, दोस्तों इसको जब मैं इस साइड खोलूँगा तो सेम डिज़ाइन, अगर आप देखोगे यहाँ पे मैं कुछ इस टाइप से बना लेता हूँ, तो ये सेम डिज़ाइन है जो वो यहाँ पे भी आ जाएगा इस टाइप से। सेम डिज़ाइन दोस्तों यहाँ पे भी आ जाएगा ऐसे, और यही सेम डिज़ाइन दोस्तों यहाँ पे भी आ जाएगा ऐसे। तो मतलब कुछ ऐसा डिज़ाइन बनेगा, चारों साइड में आ जाएगा, जैसा कि ऑप्शन ए में दिखाया गया है। इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो चारों जो डायगोनल्स हैं जैसे इसमें देख सकते हो इन पे डिज़ाइन आएगा। तो ऑप्शन ए में ही ऐसा दिखाया गया है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या बत्तीस को। अब प्रश्न संख्या बत्तीस में देखो दोस्तों कि इसे जब कागज़ की तह को मोड़ेंगे और फिर पंच करेंगे, उसके बाद ओपन करने पे कौन सा डिज़ाइन बनेगा। तो सबसे पहले मान लो ऐसे कागज़ लिया गया, अब इसको पहले तो ऐसे अंदर की तरफ मोड़ा गया, फिर यहाँ से इस साइड मोड़ा गया और यहाँ पे एक कट लगा दिया गया। तो जब इसे मैं बैक खोलूँगा तो एक कट यहाँ पे आ जाएगा। जब इसको वापस खोलेंगे तो एक यहाँ पे आ जाएगा और एक यहाँ पे आ जाएगा, यानी चारों साइड्स पे कट होगा। अब चारों साइड्स पे कट अगर आप देखोगे तो डी वाले ऑप्शन में है, वन टू थ्री फोर, बाहर के साइड में जो कट है वो डी वाले ऑप्शन में है। तो प्रश्न संख्या बत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट, पार्ट नाइन। भाग नाइन में आपको क्या करना है, प्रश्न संख्या तैंतीस से छत्तीस में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है तथा दाईं ओर ए, बी, सी और डी से चिन्हित चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। उत्तर चित्र से उस उत्तर चित्र का चयन करें जिसे प्रश्न चित्र में उपलब्ध कटआउट से बनाया जा सकता हो। आपको अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करना है। यानी दोस्तों आपको सबसे पहले प्रश्न जो चित्र तेईस को ही देख लेते हैं। इसमें प्रश्न चित्र में कुछ कटआउट्स दिए हुए हैं, वन टू थ्री ये कटआउट दिए हुए हैं। इन कटआउट के यूज से कौन सा उत्तर चित्र बन रहा है वो आपको बताना है। तो सबसे पहले देखो ये वाला जो कटआउट है ट्रायंगल वाला, इसमें तो कहीं दिख नहीं रहा दोस्तों, और इसमें छोटा है दिख रहा है, ये तो होगा नहीं। और जो ये वर्ग वाला है ये इसमें नहीं है तो ये भी नहीं होगा। लेकिन अगर आप ऑप्शन डी को गौर से देखोगे तो ये ट्रायंगल वाला हिस्सा ये रहा, ये बीच वाला हिस्सा ये रहा, और जो ये वर्ग वाला हिस्सा ये रहा, यानी ऑप्शन डी वाला चित्र ही प्रश्न चित्र के कटआउट से मिलकर बना है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न चित्र चौंतीस को देखते हैं। चौंतीस में दोस्तों बताओ कि इन कटआउट्स के माध्यम से इनका यूज करके कौन सा चित्र बनेगा। अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे one two three four, four चित्र दिए हुए हैं और ये बराबर नहीं है, लेकिन डी वाले में ये बराबर आए हुए हैं, तो डी वाला तो इसका होगा नहीं दोस्तों। अब देखो दोस्तों इसमें अगर आप सी वाला देखोगे, यहाँ पे एक ऐसी फिगर आई हुई है जिसमें चार भुजा है, देखो वन टू थ्री फोर, लेकिन सी वाले में कोई ऐसी फिगर नहीं दिख रही जिसमें चार साइड हो, तो ऑप्शन सी भी नहीं होगा। अब ऑप्शन ए और बी बचा है। तो प्यारे साथियों अगर आप ध्यान से देखो, हमने ऑप्शन सी भी काट दिया है, ऑप्शन डी भी काट दिया है। ये वाला जो पोर्शन है ये देखो, ये इसी में दिख रहा है, इसमें देखो इस जैसा नहीं है, थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन ऑप्शन बी में इसी जैसा पोर्शन है। ये थोड़ा हाँ घुमा के यहाँ पे लिख रख दिया, ये वाला पोर्शन यहाँ पे रख दिया और ये थोड़ा घुमा के यहाँ पे रख दिया, तो ऑप्शन बी ही इस कटआउट से बनेगा। जो चित्र ऑप्शन बी में दिया गया है वही चित्र बनेगा इन कटआउट से। तो प्रश्न संख्या चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब देखते हैं प्रश्न संख्या पैंतीस। इसमें बताओ प्यारे साथियों कि इस कटआउट के माध्यम से, इसके यूज से कौन सा उत्तर चित्र बनेगा। अगर आप ध्यान से देखो One two three four, four parts दिए हुए हैं, इसमें चार पार्ट दिए हुए हैं और सभी में one two three four, one two three four, one two three four, one two three four हैं। लेकिन प्यारे साथियों, अब फोर तो हैं लेकिन इसमें कुछ गड़बड़ है। अगर आप देखोगे यहाँ पे एक ट्रायंगल है, यहाँ पे एक चतुर्भुज है, यहाँ पे रेक्टेंगल है ये, लेकिन ऐसी फिगर तो इसमें दी ही नहीं हुई है, तो ये वाला ऑप्शन तो इसमें हो ही नहीं सकता, ऑप्शन डी, तो ये तो हम पहले ही काट देंगे। अब प्यारे साथियों, ये वाली फिगर देखिए, पांच भुजा वाली, और ये भी पांच भुजा वाली फिगर है। क्या ऐसी कोई फिगर आपको इन कटआउट कटआउट में नज़र आ रही है? आप देखोगे ऐसी फिगर तो है ही नहीं, तो ऑप्शन सी भी इसका राइट आंसर नहीं हो सकता। अब प्यारे साथियों, ये दो वर्ग दिए हुए हैं ऑप्शन ए में, लेकिन क्या ये वर्ग दिख रहे हैं आपको, है ना? वर्ग नहीं है ना दोस्तों, ये ये रेक्टेंगल है, आयत है, तो ऑप्शन ए भी इसका राइट आंसर नहीं होगा। तो अब बचा ऑप्शन बी, ये जो दो रेक्टेंगल थे यहाँ पे रख दिए, जो ये दो ट्रायंगल थे उनको यहाँ पे रख दिया गया, तो इस कटआउट के हेल्प से ऑप्शन बी वाला उत्तर चित्र ही बनेगा, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं प्यारे साथियों प्रश्न संख्या छत्तीस को। प्रश्न संख्या छत्तीस, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है प्यारे साथियों, आपको देखने से ही पता चल गया होगा इसका सही उत्तर क्या होगा। ये तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे ट्रायंगल आए हुए हैं जो कि ऑप्शन प्रश्न संख्या में नहीं दिए हुए हैं। ये भी नहीं होगा, ऐसा भी प्रश्न संख्या में नहीं है। ये भी नहीं होगा, ऐसा भी प्रश्न संख्या में नहीं है। अब वन टू थ्री, थ्री तो पूरे जो आयत हैं ये रहे और एक है बीच में कट वाला ये रहा, तो ऑप्शन बी ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी ही बनेगा इन कटआउट के माध्यम से। ये तो बहुत ईजी था, आपको देखने से ही पता लग गया है। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट, लास्ट पार्ट देखते हैं। लास्ट पार्ट में आपको कैसे प्रश्न आते हैं, देखो सबसे पहले निर्देश पढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सैंतीस से चालीस में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है तथा दाईं ओर ए बी सी डी से चिन्हित चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। उत्तर चित्रों में से उस चित्र को चुने जिसमें प्रश्न चित्र छिपा हुआ है या सम्मिलित है। आपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करना है। देखो दोस्तों, यहाँ पे क्या कहा गया है, एक प्रश्न चित्र दिया गया है और चार उत्तर चित्र हैं। आपको उस उत्तर चित्र का चयन करना है जिस उत्तर चित्र में जो ये प्रश्न चित्र में बनी आकृति छिपी हुई है, तो वो वाली शेप आपको फाइंड आउट करनी है। अब आप ध्यान से देखोगे ऐसी शेप क्या आपको ए में कहीं नज़र आ रही है? ए में आपको बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है कुछ ऐसा छिपा हुआ, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर नहीं हो सकता। ना ही आपको कुछ ऐसी शेप ऑप्शन डी में दिख रही है, ये थोड़े नीचे की तरफ मुड़े हुए हैं लेकिन यहाँ पे तो नब्बे डिग्री पे है, तो ऑप्शन डी भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर नहीं हो सकता। अब देखो ऑप्शन बी और सी, अगर आप ऑप्शन सी में देखोगे इतना हिस्सा तो है ए इतना, लेकिन जो नीचे ये वाला होना चाहिए था, ये वाला, ये नहीं है, तो ऑप्शन सी भी इसका राइट आंसर नहीं हो सकता। लेकिन प्यारे साथियों ऑप्शन बी में देखो, ये ऐसे है और ये ऐसे, ये ऐसे, तो ऑप्शन बी में ही ये वाला हिस्सा छिपा हुआ है, ये वाला प्रश्न चित्र छिपा हुआ है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option B, option B right answer हो जाएगा प्यारे साथियों। अब देखते हैं प्रश्न संख्या थर्टी एट, अड़तीस प्रश्न को। इसमें बताओ प्यारे साथियों कि ये वाला जो चित्र है ये कौन से उत्तर चित्र में छिपा हुआ है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो जो ये लाइन बनाई है यहाँ पे ये लाइन नहीं है बल्कि एक कर्व है, तो पहला ऑप्शन तो इसका गलत हो जाएगा। अब दूसरा ऑप्शन देखो, अगर हम यहाँ से बनाएं या ये बनाएं या कोई भी बनाएं तो आपको ये वाला कर्व देखने को नहीं मिल रहा है, बीच में यहाँ पे ये वाला कर्व देखने को नहीं मिल रहा है, तो ऑप्शन बी भी नहीं होगा। अब ऑप्शन सी को देखो प्यारे साथियों, अगर हम ये वाला लें और यहाँ पे कर्व भी है दोस्तों, तो यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन सी में ये वाली आकृति छिपी हुई है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें ऑप्शन डी की, तो यहाँ पे तो कहीं भी आपको नज़र नहीं आ रहा है ऐसा कुछ, तो ऑप्शन सी ही इसका राइट आंसर होगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या थर्टी नाइन को। प्रश्न संख्या थर्टी नाइन में देखो प्यारे साथियों, आपको जो प्रश्न चित्र दिया हुआ है ये वाला चित्र बताना है कहाँ पे छिपा हुआ है। बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखो प्यारे साथियों, इतनी लाइन तो इसमें है लेकिन ये वाला हिस्सा नहीं है, तो ऑप्शन ए भी नहीं होगा। इसमें तो ये लाइन ही नहीं है तो ये भी नहीं होगा। अब इसमें ये लाइन भी है, ये भी है, लेकिन इसमें भी कौन सी लाइन नहीं है प्यारे साथियों, ये बीच वाली, ये वाली, तो ये भी नहीं होगा। अब एक ही ऑप्शन बचा है, तो आप देख सकते हो ये वाले चित्र कहाँ पे छिपा हुआ है, ऑप्शन डी में ही छिपा हुआ है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन था प्यारे साथियों। अब लास्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या चालीस। इसमें देखो प्यारे साथियों, ये वाली शेप आपको बतानी है किसमें छिपी हुई है, तो थोड़ा हाँ ध्यान से देखो आपको पता चल जाएगा। ये वाली शेप बतानी है किसमें छिपी हुई है। इसमें देखो दोस्तों, क्या आपको कुछ ऐसा नज़र आ रहा है? इसमें आपको कहीं नहीं दिख रहा दिख रहा है ऐसा कुछ, तो ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। ये वाला जो ऑप्शन है दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें भी नज़र नहीं आ रहा है ऑप्शन डी में। देखो ऑप्शन डी में भी ऐसा कुछ नहीं है। ऑप्शन बी में अगर हम बनाने की कोशिश करें तो इसमें भी बनेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे 90 डिग्री आना चाहिए, तो इसमें भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं होगा। तो एक ही ऑप्शन बचा है दोस्तों, ऑप्शन बी। अब ऑप्शन बी में ये वाली शेप कहाँ बन रही है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ देखो दोस्तों, ये जो लाइन है ये वाली, और यहाँ पे 90 डिग्री आना चाहिए। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, ये देखो दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा मैं दोबारा बनाता हूँ, ये देखो ये वाली शेप यहाँ पे बन रही है, सेम टू सेम इसी टाइप की शेप। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे हमारे 40 प्रश्न। इन क्वेश्चन को आप आपने अच्छे से रिवाइज किया होगा, आपको कुछ समझ में जरूर आया होगा। तो प्यारे साथियों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर कीजिए और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।